आज हम जिम्सपर्म में पढ़ेंगे कॉनिफेरोपसिडा के मेंबर पाइनस के बारे में पाइनस जो है, it is a member of order कॉनिफरेल्स कॉनिफरेल्स is the largest order of जिम्सपर्म कॉनिफरेल्स जिम्नोसर्म का सबसे बड़ा order है इसके अंदर लगबग 52 जीनस और 520 स्पीसीज पाई जाती हैं जो की टेंपरेट रीजन्स में मिलती हैं इस ओर्डर के जो मेंबर्स होते हैं इनके ट्रीज किया जो शेप होता है वो कोन लाइप होता है इसलिए इन्हें कोनी फर्स कहा जाता है और कोनी फर्स के जो मेंबर्स हैं ये वर्ल्ड के सबसे लंबे और सबसे पुराने ट्रीज होते हैं और इस order में सबसे लंबा जो पेड़ है वो सीकिया सेमी परवेंसिस होता है जो कि लगबग 100 मीटर लंबा है और इसी order का प्लाड पुट्री सीकिया गाइगेंशिया जो है वो लगबग 4000 साल पुराना पेड़ है यह जो पेड़ होते हैं यह कष्ट्य प्रक्ष होते हैं जो सदा हरित और शाकित होते हैं लीप्स आरफ टू टाइप्स स्केल लीप्स और ग्रीन नॉर्मल लीप्स पर्ण दो प्रकार के होते हैं शल्क पर्ण स्केल लीप्स और अरे समाने पर्ण यह जो पौधा है इसका हम अगर क्लासिफिकेशन पड़े या सिस्टेमेटिक पोजिशन पड़े तो ओडर इसका सिस्टेमेटिक पोजिशन में कौनी फेरोफाइटा फाइटा, कौनिफेरोपसिडा, कौनिफरेल्स ओडर, क्लास फैमिली पाइनसी और जीनस है इसका पाइनस पाइनेसी फैमिली के जो विक्ष होते हैं वो मोनएश्यस होते हैं यानि ज्वी लिंगाशनी होते हैं अर्फा नरम बादा, दोनों प dobrakार के शंकू जो होते हैं वो एक ही प्लांटाइप लेकिन अलग अलग ब्रांचिस पर उत्वन होते हैं शाखाएं जो होती हैं और जो पर्ण होते हैं वो डाइमोर्फिक होते हैं और इस फैमिली के जो अधिकांश मेंबर्स होते हैं वो उनके जो लीड्स होती हैं वो नीडल लाइक होती हैं और स्पैरली अरेंजट उनका अरेंजमेंट होता है तो इसमें आप दीखें जो स्पीस इंडिया के अंदर मुख्य रूप से पाइनस पाई जाती हैं, छे हैं वो, एक है पाइनस जिरेडियाना, ये जो स्पीसीज है, ये उत्तर पश्चमी हिमाले में लगभग अठारा सो से पैंतिस मीटर, पैंतिसो मीटर तक उचाई पर पाई जाती हैं, और इसके जो बॉने प पाइनों का एक सम्हों उपस्तित पाया जाता है, इसे नॉर्मली चिलगोजा पाइन भी आ जाता है, और इसके जो सूखे डीज होते हैं, वो सूखे मेवे के रूप में खाने के काम में आते हैं, नेक्स्ट पाइनस रॉक्स बरगई या पाइनस लॉंजी फोलिया, ये हिं और इसके पाइन पुट पर तीन पाइनक पाय जाते हैं, जिन्हें नीदल कहा जाता है, और इससे हमें रेजिन और टर्पेंटाइन तार्पीन राप्त होता है, तीसरा है इसमें पाइनस वॉलिशियाना या पाइनस एकसाइजिया, इसे इंगलिश में ग्लू पाइन नाम स से जाना जाता है और ये यूजबली सिक्किम और अधिकांश कुमाउं हिमालिय को छोड़कर हिमालियन रिजिंस में लगभग अठारा सो से तीन हजार मीटर की उचाई तक पहाणों पर बाय जाता है इसके पॉइनस पर में पांच मीडल जैसे पर्ण पाय जाते हैं इसलिए ये पेंटाफोलेट होता है और इस से हमें रेजिन और इमारती लगडी यानि कि टिंबर प्राप्त होता है फोर्थ है पाइनस खासिया या फिर पाइनस इंसुलेरिस यहां खासी चीड नाम से जाना जाता है और आसाम की खासी और नागा पहड़ियों पर मनीपुर में पैनों की संख्या तीन होती है और इसके वरक्ष जो है वो लगबग 30 से 35 मीटर लंबे होते हैं पाइनस अर्मेंडाई जो है यह 15 से 20 मीटर लंबा होता है और इसमें भी 5 पर्ण स्पर पे पाये जाते है यानि कि पेंटाफोलियर्स पर इसमें पाये जाता है पाइनस सावाब हमारे देश में पाइनस मॉनटेना पाइनस मोनोफाईला पाइनस सेब्स्टर आधी जातियां भी पाइजाती हैं पाइनस जो है एक विशाल रक्ष है जिसकी जो शेप होती है वह कॉन-like या पिरामेट जैसी पाइजाती है और यह evergreen plant प्री होता है जो की temperate regions में पाय जाता है pinus की एक species है pinus aristata जो की लगभग 4000 साल कवरिक पेड़ है ये और कैलिफोर्निया में पाय जाता है यहां देखिए pinus का external morphology का डाइग्राम ये देखिया इसमें हम देखते हैं कि pinus जो है जो इसका main plant body है sporophyte है हम सभी जानते हैं और ये लगभग sporophyte of pinus is 45 to 50 meters long and it is differentiated into root stem and leaf pinus का जो बिजानत भीद होता है लगभग 45 से 45 से 50 मेटर तक लंबा होता है और ये root stem of leaf में differentiated pinus पाया जाता है pinus is a huge tree and its shape is cone-like this type of tree habit is known as excorrent और main stem जो होती है इसकी उसमें आप देखे हैं कि दो तरे की branches मैने आप से बताया पाय जाती हैं stem is erect, cylindrical, hard, woody and branched and is covered with scaly bark branches are monopodial two types of branches are present long branches and dog shoots इसमें आप देखें यहाँ पर जो external morphology इसकी दिखाई दे रही है अपने को जैसा मैने आप से बता रहा है कि pinus जो है वो इसमें इसमें नेल कोण और फिनेल कोण अलग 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 branches पर एक ही प्लांट पर पाये जाते हैं देखें आप यह दिख रहे हैं अपने को इसी तरह से देखें आप लॉंग शूट्स और external morphology के अंदर branches of limited growth जो हैं वो डॉर्फ शूट्स हैं और branches of unlimited growth जो होती हैं वो लॉंग शूट्स के रूप में पाये जाते हैं लीव्स जो हैं इसके अंदर दो तरह की लीव्स पाये जाती हैं scaly leaves and foliage leaves डाइमोर्फिक होती हैं यह लीव्स और scaly leaves जो होती हैं वो पतली होती हैं membranous होती हैं और दूरे रंग के पर्ण होते हैं ब्राउन कलर के होते हैं जो की दोनों प्रकार की ब्रांचेस पर और लॉंग शूट्स पर पाई जाती हैं लंबी शाखाओं के परिपक जब मैच्वर हो जाती हैं उसके बाद जो scaly perns होते हैं वो गिर जाते हैं और जो डॉर्फ शूट्स होती हैं उनके उपर पाई जाने वाले scaly leaves को catafils कहा जाता हैं इनके अंदर सपष्ट मध्य शिरा पाई जाती हैं दूसरे होते हैं foliage leaves जो की समान्य पर्ण को अपन needles के रूप में जाते हैं और यह लंबी सुई जैसी तथा हरी होती है और केवल दौर्फ शूट्स के apex पर पाई जाती हैं और पर्णस पर में उपस्तिक पर्णों की संख्या एक जातिया केरेक्टर है इसका क्योंकि अलग अलग जातियों में पर्णस फूट में पर्णों की संख्या अलग अलग पाई जाती है जैसे Pynus Monophila में एक, Pynus Mupiae या Pynus Silvestris में दो, Pynus Deradiana या Pynus Longifolia में तीन पाई जाती हैं एक्सेटरा थैंक यू